गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे नंबर रो को टाइप करना। ये नंबर रो को टाइप करना सीखना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप शिफ्ट के साथ यहाँ पे डॉलर का निशान, परसेंटेज का निशान यहाँ पे अगर टाइप करना है टाइपिंग के समय तो आप दोनों उंगली से यहाँ पे यूज करोगे, इसमें काफ़ी टाइम लग जाएगा। लेकिन अगर आप टाइपिंग के साथ यहाँ पे लाओगे, यहाँ पे इस इस उंगली से प्रेस करके इस उंगली से यहाँ पे परसेंटेज लाओगे तो इसमें काफ़ी कम समय लगेगा। और जैसे नंबर टाइप करते समय आपको नंबर टाइप करना है जैसे फोर्टी फाइव, तो आप इजीली से यहाँ पे टाइप कर सकते हो। लेकिन अगर आप टाइपिंग कर रहे हो और टाइपिंग से दोनों उंगली को यहाँ पे दोनों हाथ को छोड़ के और यहाँ से अगर आप प्रेस करने जाओ फोर्टी फाइव, तो इसमें यहाँ पे टाइम हटा, यहाँ पे शिफ्टिंग करने में आपको काफ़ी समय लगा। यही तो टाइम बचेगा तो टाइपिंग स्पीड आपका इंक्रीज होगा। तो इसलिए हम लोग ये नंबर रो को सीखते हैं। इस नंबर रो को सीखने से दो फायदा है। पहला तो फायदा आप जान गए कि इसमें जैसे जैसे यहाँ पे निशान है स्टार एंड का, ये सब का यूज कर सकते हैं और यहाँ पे टाइपिंग में नंबर का प्रैक्टिस कर सकते हैं। यहाँ पे टाइपिंग करेंगे तो काफ़ी स्पीड जाएगा। और यहाँ पे एक राइट साइड में होता है, यहाँ पे आप देख सकते हो, इसको न्यूमेरिकल की बोलते हैं और इसको नंबर पैड भी बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है कि ये कैलकुलेटर के तरह है, यहाँ पे देखोगे तो सेम टू सेम कैलकुलेटर की तरह है। तो इसका अलग रूल होता है, इसका एक रूल आप समझ जाओगे तो ये कैलकुलेटर की तरह बिल्कुल स्पीडली से यहाँ पे टाइप कर सकते हो। तो इसका एक अलग रूल होता है जो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। तो इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे नंबर रो के बारे में। क्या सीखेंगे? नंबर रो के बारे में। तो इससे पहले यहाँ पे होम रो, अपर रो और लोअर रो हम लोग सीख चुके हैं। इसका कंप्लीट वीडियो और शिफ्ट का यूज भी सीख चुके हैं। इसका पूरा का लिंक का यहाँ पे प्लेलिस्ट बन चुका है, इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप वॉच कर सकते हो। तो इसमें हम सीखेंगे यहाँ पे नंबर रो। तो इसको कैसे टाइप करना है, सेम टू सेम टाइप करना है। जैसे आप ए एस डी एफ करते थे वैसे ही आपको उंगली सेट करना है। और जिससे आप आर दबाते थे और टी दोनों एक ही से दबाते थे, वैसे ही आपको यहाँ पे उसी से फोर और फाइव प्रेस करना है। और जिससे आप यू और वाई प्रेस करते थे उसी से आपको सेवन और सिक्स प्रेस करना है। बस इतना ही कहा है, आपको शिफ्टिंग करना है। तो शिफ्टिंग दो तरीके से आप कर सकते हो। पहला तरीका यह है कि आप सीधे से हैंड को मूव करो और वन प्रेस कर दो, टू प्रेस कर दो, थ्री प्रेस कर दो, फोर प्रेस कर दो, और इसी से फोर करोगे उसी से फाइव करना है, फाइव कर दो और स्पेस दबा दो। उसके बाद यहाँ पर से हैंड को मूव करो, zero nine eight seven six, इस जिससे आप सेवन दबाओगे उसी से आपको सिक्स दबाना है और स्पेस। और दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है कि वन प्रेस करना है तो सीधा सा छोटी उंगली ले जाएंगे, टू प्रेस करना है तो यहाँ से एक ही उंगली ले जाएंगे जो जिससे आप दो प्रेस करोगे, उसके बाद थ्री, उसके बाद फोर, और जिससे फोर प्रेस करोगे उसी से फाइव स्पेस, और यहाँ पे जीरो नाइन एट सेवन, और जिससे सेवन उसी से सिक्स और स्पेस। तो ये नंबर रो के लिए एक सीक्रेट है मेरे तरफ से, आपको लास्ट तक रुकना है। यहाँ पर से एक बार और देख लेते हैं कैसे टाइप करेंगे। पहले उंगली को सेट कर लेंगे, उसके बाद वन two three four five, जिससे फोर उसी से five space zero nine eight seven और जिससे सेवन उसी से सिक्स। पहले यहाँ पे ले आएंगे उसके बाद सिक्स करेंगे, सेवन के बाद सिक्स नहीं प्रेस कर देंगे लगले, समझे आप। और एक तरीके से और कर सकते हो, one space two space three space four space five space और zero space nine space eight space seven space और जिससे सेवन उसी से सिक्स स्पेस। इस तरीके से भी टाइप कर सकते हो और उस तरीके से भी टाइप कर सकते हो, जो आपको अच्छा लगे उससे कर सकते हो। और सोनम टाइपिंग एक्सपर्ट में आप जैसे जाएंगे english typing में, तो वहाँ से वन से लेके यहाँ पे नंबर प्रैक्टिस होगा, उस पर क्लिक करके आप पंद्रह मिनट का ये प्रैक्टिस कर लोगे। उसके बाद आपको प्रैक्टिस करने का ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, इसको कुछ प्रैक्टिस कर लो एम एस वर्ड में और थोड़ा सा पंद्रह मिनट का प्रैक्टिस कर लोगे यहाँ पे टाइपिंग मास्टर में या सॉरी सोनम टाइपिंग एक्सपर्ट में, तो आप इसका कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। और इस चैनल पर आपको सिर्फ टाइपिंग से रिलेटेड वीडियो ही मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और अपने फ्रेंड के साथ बिल्कुल शेयर करिएगा वीडियो को। Thanks for watching this video.